हेलो जय हिंद प्यारे साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर जितने भी छात्र बिहार आईटीआई में एडमिशन लेने वाले हैं, तो फाइनली आप लोगों के लिए यहाँ पर एक नई अपडेट लेकर आ चुका हूँ और साथ में आप लोग कमेंट्स देखने के बाद ही यह वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जितने भी छात्र आईटीआई में एडमिशन लेने वाले हैं तो फाइनली आप लोग कंफ्यूज हैं कि आप लोगों का allotment letter कब तक आएगा, क्या आपका 17 अगस्त को जारी होगा या नहीं होगा। फाइनली यहाँ पर आप लोगों का बात करेंगे इसको लेकर के। तो फाइनली आप लोग कंटिन्यू वीडियो बने रहें ताकि आपको मालूम हो जाए कि आप लोगों का 17 अगस्त को जारी होगा या नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर पहले भी आप लोग डेट डेट देख चुके हैं कि आप लोगों का तीन बार यहाँ पर डेट चेंज हुआ है। यह बिहार बोर्ड की बहुत ही बड़ी लापरवाही है जिससे आईटीआई छात्रों को काफ़ी भुगतना पड़ रहा है और इनका भविष्य यहाँ पर ख़राब हो रहा है, क्योंकि ये ना तो कोई अदर कोर्स में एडमिशन ले पा रहे हैं और ना ही आईटीआई में ले पा रहे हैं और इनका यहाँ पर डेट जो है वो धीरे धीरे बीतता जा रहा है। तो आपको क्या करना है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को इलेवेंथ में बहुत से बच्चों को एडमिशन लेना है, ट्वेल्थ में एडमिशन लेना है और बहुत से स्टूडेंट को यहाँ पर ग्रेजुएशन में यहाँ पर लेना है एडमिशन और वे अदर कोर्स का यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप लोग घबराइए मत, यहाँ पर जितने भी छात्र आईटीआई में एडमिशन लेने वाले हैं तो यहाँ पर आप लोग अपना एडमिशन क्या इसमें करा सकते हैं वो भी आप लोगों को बताऊंगा। तो फाइनली आपको वीडियो कंटिन्यू पूरा एंड तक वॉच करना है, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। देन आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आज ही आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि यह आईटीआई का एकमात्र ऐसा चैनल है जो आपको गवर्नमेंटेड आईटीआई में एक अच्छे ट्रेड के साथ आपको एडमिशन दिलाने में काफ़ी हेल्प करता है और आप लोगों का जो भी डाउट्स, जो भी कन्फ्यूजन होता है उसको सौ परसेंट यहाँ पर सोल्यूशन आपको मिलता है। तो आइए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहले बात करते हैं कि जितने भी छात्र यहाँ पर आईटीआई में एडमिशन लेने वाले हैं तो वे छात्र फाइनली अपना काउंसलिंग करा लिए हैं, ठीक है। तो आप लोग काउंसलिंग करा लिए हैं तो आप लोग allotment letter का इंतज़ार कर रहे हैं। तो फाइनली आप लोग allotment letter का इंतज़ार कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों का allotment letter जो है वो अब आपका 17 अगस्त को जारी होने वाला है। तो यहाँ पर जो भी बच्चे अदर कोर्स में जैसे 11 में एडमिशन लेने वाले हैं या फिर 12 में एडमिशन लेने वाले हैं या फिर ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने वाले हैं, तो फाइनली मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग उसमें भी एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और जब आपका आईटीआई का allotment letter आएगा तो अगर आपका allotment letter आ जाता है फर्स्ट राउंड में या फिर सेकेंड राउंड में, तो आप लोग आईटीआई में भी एडमिशन ले लीजिएगा। आप लोगों का एक एफिडेविट प्रमाण पत्र बनता है जिसे आपको बनवा करके आईटीआई में जमा कर देना है और आप लोग का एडमिशन जो हो जाएगा। और इसके बाद आप लोग ट्वेल्थ भी कर सकते हैं और साथ में आईटीआई भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जनरली आप लोग जब आईटीआई और ट्वेल्थ एक साथ करेंगे तो आप लोगों का ट्वेल्थ और आईटीआई का सर्टिफिकेट एक साथ नहीं लगा सकते हैं। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि आईटीआई के साथ साथ आप लोगों का ट्वेल्थ का या फिर ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट मांगता भी नहीं है, ठीक है। आईटीआई प्लस टेंथ का सर्टिफिकेट आप लोगों का लगता है, ठीक है। और आईटीआई के बाद आप लोग अगर सीआईटीएस करते हैं तो इसका भी आप लोग सर्टिफिकेट आईटीआई प्लस टेंथ और प्लस आप लोग सीआईटीएस का फॉर्म यहाँ पर सर्टिफिकेट्स लगा सकते हैं, ठीक है, जनरली आप लोग जॉब्स के लिए। तो यही आप लोगों का जानकारी है। और यहाँ पर आप लोग मैं बता दूं कि आप लोगों का जो यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज हैं कि 17 अगस्त को आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर डेट चेंज किया गया है, जिससे आईटीआई छात्र काफ़ी परेशान हैं allotment लेटर को लेकर के, क्योंकि यहाँ पर जो सभी आप लोगों का कोर्स का allotment लेटर है, देखिए फाइनली आपका जारी कर दिया जा रहा है, लेकिन आप लोगों का जो आईटीआई का है वो उसका डेट में बदलाव कर दिया जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का जितने भी बच्चे पहले के हैं स्टूडेंट, उनका यहाँ पर आईटीआई का एग्जाम्स चल रहा है, ठीक है, एग्जाम्स चल रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों का allotment लेटर का डेट बढ़ाया गया है। और यहाँ पर एक पॉइंट वाली बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी छात्र यहाँ पर आईटीआई में एडमिशन प्रीवियस ईयर के लिए हैं, तो उनका यहाँ पर ऑनलाइन जो फॉर्म आप लोगों का होता है रजिस्ट्रेशन, तो वहाँ पे जब आप लोगों का जो सीट है, तो यहाँ पर जितने बच्चे आप लोगों के एडमिशन लिए हैं तो उनका सीट यहाँ पर फिक्स है पहले से। तो यहाँ पर जो आप लोगों के बच्चे यहाँ पर एग्ज़ाम दे देंगे प्रीवियस ईयर के, तो यहाँ पर आप लोगों का एडमिशन जो है रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद। तो उसके बाद ही आप लोगों का allotment लेटर जारी होगा एग्जाम्स के बाद। तो यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर जो भी आप लोगों के काउंसलिंग हो रहे हैं, allotment लेटर जो आया है आप लोगों का, जो कि देखिए मेडिकल कॉलेज का यहाँ पर हो रहा है, पॉलीटेक्निक का हो रहा है, तो ये सब होने के बाद ही आप लोगों का आईटीआई का यहाँ पर allotment लेटर जारी किया जाएगा। तो आप लोग इंतज़ार करिए 17 अगस्त का, और फाइनली आप लोगों का 17 अगस्त को जो है वो आपका allotment लेटर जारी कर दिया जाएगा बिहार बोर्ड की तरफ से। और जैसे ही आप लोगों का आता है वैसे ही आपको प्रॉपर वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग वैसे ही चेक कर लीजिएगा कि कैसे आप लोग को चेक करना है। तो आगे जैसे कोई अपडेट्स आती है आप लोगों को बताई जाएगी। तब तक के लिए मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।